मामला बहुत बड़ा था, तभी तो भारत का viratkohli मैदान में डटकर खड़ा था। जी हाँ, विश्व कप फाइनल के मुकाबले में जब भारत के टॉप ऑर्डर के तीनों इनफॉर्म बल्लेबाज कप्तान rohitsharma, ऋषभ पंत और suryakumaryadav जैसे धुरंधर बल्लेबाज पांच ओवर में महज पैंतीस रन से पहले ही पवेलियन लौट चुके थे और जिसमें भारत पर संकट के घनघोर बादल छाए हुए थे, उस समय भारत की run machine king Kohli viratkohli अपने बेस्ट परफॉर्मेंस के साथ आए। और इसीलिए तो कहा जाता है कि viratkohli लीग मैच में चले या न चले, लेकिन बड़े मैचों के लिए वो अपना बेस्ट परफॉर्मेंस हमेशा बचा कर रखते हैं। और जैसा हम सब समझ भी रहे थे कि इस विश्व कप में भी viratkohli अपना बेस्ट तो निश्चित तौर पर बचा कर रखिए, वो फाइनल में नजर आएगा। जब भारत के तीन विकेट जल्दी गिर गए और जिस समय भारत को बेहद सजे हुए अंदाज में खेलने की जरूरत थी, उस समय पहले तो उन्होंने axarpatel के साथ मिलकर के पचास से ज्यादा रनों की साझेदारी निभाई और जब axarpatel आउट हो गए तो उसके बाद उन्होंने शिवम दुबे के साथ भी पचास से ज्यादा रनों की एक अच्छी साझेदारी निभाई। और इस तरह से भारत अब एक इतने बड़े स्कोर तक पहुंच गया है कि southafrica को इसको पाना टेढ़ी खीर साबित होगा। और निश्चित तौर पर एक सौ छिहत्तर रनों के इस बड़े से स्कोर के साथ हम फिर से विश्व विजय का सपना अपना पूरा कर सकते हैं। इस मैच की बात करें तो यहां पर viratkohli ने
उनसठ गेंदों में शानदार छिहत्तर रनों की पारी खेली, जिनमें छह चौके और दो शानदार छक्के शामिल थे, जबकि axarpatel ने इकतीस गेंदों में सैंतालीस रन बनाए, जिसमें एक चौका और चार छक्के शामिल थे। चार दशमलव तीन ओवर में कुल चौंतीस रन के स्कोर पर suryakumaryadav का विकेट गिरने के बाद प्रमोट करके ऊपर भेजे गए axarpatel ने शानदार बल्लेबाजी का नजारा पेश किया और उन्होंने viratkohli का भरपूर साथ दिया। इन दोनों बल्लेबाजों ने कुल नौ ओवरों में बहत्तर रनों की पार्टनरशिप निभाई, जिससे भारत एक बड़े स्कोर की तरफ अग्रसर हो सका। axarpatel के आउट होने के बाद viratkohli ने शिवम दुबे के साथ सत्तावन रनों की शानदार पार्टनरशिप निभाई और भारत को एक मजबूत स्कोर की तरफ अग्रसर किया। शिवम दुबे ने भी आज बल्ले से अच्छा योगदान दिया। उन्होंने सोलह गेंदों में तेज तर्रार सत्ताईस रनों की पारी खेली।
और इन सब के योगदान के साथ भारत ने अपना स्कोर बीस ओवर में एक सौ छिहत्तर रनों तक पहुंचा दिया है। और यह इतना बड़ा स्कोर है इस पिच पर कि अब हम गर्व से कह सकते हैं कि हाँ, टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार चौबीस का एक कप हमारा है।